मुझे याद है जौनपुर में फेक इनकाउंटर किया गया।
आज के लिए मेरे लिए सबसे बड़ी खबर क्या है? इस देश के बहुजन समाज की सोशल मीडिया पर ताकत और जागरूकता। सोशल मीडिया पर आज दिन भर सफाई कर्मचारियों का मुद्दा ट्रेंड करता रहा। प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति, तमाम संवैधानिक पदों पर बैठे हुए लोगों को कहा गया कि सफाई कर्मचारियों की ज़िंदगी की सुरक्षा की जिम्मेदारी कौन लेगा, उनका हक अधिकार कौन देगा। सोचिए कितनी बड़ी पॉलिटिकल और सोशल कॉन्स्पिरेसी है ये, कितना बड़ा। आज ही के दिन बाबा साहेब को पानी पीने के लिए आंदोलन चलाना पड़ा था, आप सब जानते हैं, उसकी भी बात बताऊंगा। और आज भी इस देश में सफाई का जिम्मा एक जाति के पास है। इस देश में जाति बनाई गई थी, लोहा का काम, लकड़ी का काम, सफाई का काम, चमड़े का काम, खेती का काम, मवेशी का काम, और एक जाति बनाई गई थी जो पढ़ने का काम, एक जाति बनाई गई थी जो राज करने का काम। लेकिन जब संविधान लागू हुआ तो ये सब तोड़ दिया गया, खत्म कर दिया गया। जिसमें मेरिट होगा, जिसमें दम होगा, उसको मौका मिलेगा और चपरासी का बेटा चीफ जस्टिस बन सकता है, एक किसान का बेटा पीएम सीएम बन सकता है, एक चाय वाले का बेटा पीएम बन सकता है। ये सब क्यों हुआ? क्योंकि इस देश में संविधान था। लेकिन उसके बाद भी, संविधान लागू होने के 75 साल बाद भी जो जातिवाद और मनुवाद से पीड़ित हैं वो नहीं चाहते हैं कि इस देश में सबको बराबर का मौका मिले। सोचिए कितनी बड़ी कॉन्स्पिरेसी हो गई, इस कॉन्स्पिरेसी की गई इस देश से सफाई कर्मचारियों को जिस जातिगत पेशा जिसके लिए बनाया गया था, उनको लिए जब इस नौकरी में इसको तब्दील किया गया, जब उनकी तनख्वाह तीस हज़ार चालीस हज़ार होने लगी और जब वो अपने बच्चों को पढ़ाने लिखाने लगे, तो फिर से इस धंधे को, सफाई कर्मचारियों को नौकरी से हटा दिया गया और इसको फिर से ठेकेदारी पर ला दिया गया। अब बताइए, 8 से पंद्रह हज़ार के बीच नौकरी करने वाला सफाई कर्मचारी शहरों में पढ़ाएगा क्या, रहेगा क्या, खाएगा क्या? और उसकी आने वाली नस्लें पीढ़ी दर पीढ़ी सफाई कर्मचारी हो जाएंगी। इस देश में रिक्शा चालक, ठेला चालक, सब्जी वाला, ठेले वाला, इन सब की तनख्वाह कम इसलिए रखी जाती है ताकि ये अपने बच्चों पर खर्च न कर पाएँ, ये अपने जीवन पर खर्च न कर पाएँ और ये बेहतर तरीके से जी न पाएँ, ताकि इनकी आने वाली नस्लें भी पीढ़ी दर पीढ़ी अगर फुटपाथ पर है तो वो फुटपाथ पर रहे, सफाई कर्मचारी है तो सफाई कर्मचारी रहे। इसीलिए जो मेहनत कश लोग हैं उनकी तनख्वाह कम रखी जाती है। लेकिन आज खुशी है कि इस देश में 75 साल बाद कोई टीवी अखबार इस पर नहीं बोलेगा, लेकिन बहुजन समाज के लोग आज सोशल मीडिया पर ट्रेंड करा रहे हैं और इसलिए मैं कह रहा हूँ सोशल मीडिया ही सच्चा मीडिया है।
और जिस समाज को जिससे भला होता है उस पर खबर पर रहनी चाहिए। इसलिए मैं इस देश के तमाम दलित, पिछड़े, आदिवासी, किसान, अल्पसंख्यकों से अपील करता हूं कि National Dastak देखिए, उसी में आपकी भलाई, आपके नस्लों की खबरें, आपके फ्यूचर की खबर, इस देश की खबर है। आज आपको टीवी अखबार बदायूं की वो दर्दनाक वारदात दिखा रहा है। सचमुच दर्दनाक क्राइम हुआ है, जान गई है दो मासूमों की। आरोपियों को सख्त से सख्त सजा हो। लेकिन सोचिए, इससे हिंदू मुस्लिम बनाने की कोशिश हो रही है। क्यों? इससे किसको फायदा होगा? इस देश में मेरा सवाल सिर्फ इतना है कि जो क्राइम हुआ है उसकी सजा मिले। मीडिया रिपोर्टिंग भी कर रही है, अच्छी बात है, होनी भी चाहिए रिपोर्टिंग। कोई भी क्राइम करे उसको सजा मिलनी चाहिए। लेकिन सवाल तब उठता है जब उसी यूपी में दो बहन फांसी लगा लेती हैं, गैंग रेप होता है, उसकी रिपोर्टिंग नहीं होती है। आज ही यूपी में दो लोगों को जला के मार डाला गया, वहाँ रिपोर्टिंग नहीं होती है। इस देश में 1700 से 1800 सफाई कर्मचारी सीवर में मारे जाते हैं, उसकी रिपोर्टिंग नहीं होती है। इस देश में रोज दलित, पिछड़े, आदिवासी किसानों की हत्याएं होती है, किसान धरना देते हैं, उसकी रिपोर्टिंग नहीं होती है। इस देश के टीवी अखबार में आज के डेट में सिर्फ रिपोर्टिंग होती है तो अगर आरोपी मुसलमान है तो उस खबर को चलाया जाता है और देश को बताया जाता है कि देखो एक धर्म विशेष के लोग किस तरह से क्राइम कर रहे हैं। और इसकी वजह है राजनीति। जो सत्ता में अभी दल है उसको इसका सीधा सीधा हिंदू मुस्लिम का फायदा होता है। मैं फिर कह रहा हूं, क्या इस देश में इसको धार्मिक रूप तब दिया जाना चाहिए जब कोई मुस्लिम संगठन उस आरोपी के पक्ष में बात करे, उसको बचाने की बात करे? कहीं से कोई आवाज़ आएगी? नहीं आएगी, क्योंकि जो आरोपी हैं उनको सजा मिले, सख्त सजा मिले, ये फैसला कोर्ट करे। लेकिन जब कोई आरोपी मुस्लिम होता है तो हम सब मान लेते हैं कि वो दोषी ही है। जब कोई आरोपी दलित, पिछड़े, आदिवासी, अल्पसंख्यक, किसान होता है तो मान लेते हैं कि वो दोषी ही है। ये भी एक तरह का प्रीज्यूडिश है। इसलिए अखिलेश यादव ने जो वीडियो कहा है कि यूपी में फेक इनकाउंटर होते रहे हैं, इस देश में इनकाउंटर सॉल्यूशन नहीं है। जो भी आरोपी है उसकी सजा हो, प्रॉपर सजा हो। लेकिन यूपी में अब इनकाउंटर भी चल रहा है, बुलडोजर भी चल रहा है। तो चलिए मान लीजिए इनकाउंटर सही है इस केस में, ठीक है, तो उन दो बहनों के मामले में इनकाउंटर क्यों नहीं? बीएचयू गैंगरेप में इनकाउंटर क्यों नहीं? उन तमाम हत्याओं में अभी अभी वर्मा जी का लड़के का हत्या हो गई यूपी में, उसमें इनकाउंटर क्यों नहीं? तो मैं फिर कह रहा हूं, टीवी अखबार आपको लगातार गुमराह कर रहा है, आपको क्रिमिनल बना रहा है, हत्यारा बना रहा है। इस देश का टीवी अखबार इस देश के 90% लोगों से नफरत करता है। वो उनकी खबरें नहीं दिखाता है, वो उनकी संवैधानिक अधिकारों के खिलाफ है।
और इसकी वजह यह है कि टीवी अखबार वो ऐसा फील्ड है जहां इस देश के 90% लोगों का रिप्रेजेंटेशन न के बराबर है, है ही नहीं। इस देश में हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट में भी लोग हैं। इस देश में मीडिया और ऐसी जगह है जहां एक भी लोग नहीं है, न मीडिया मालिक है, न संपादक है, न रिपोर्टर है, न पत्रकार है। 90% लोगों का रिप्रेजेंटेशन ही नहीं है। हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट में उसके बाद थोड़ा है, उसके बाद कॉलेज यूनिवर्सिटी में थोड़ा है, बिजनेस में थोड़ा है, स्पोर्ट्स में थोड़ा है। तो सोचिए 90% लोगों का रिप्रेजेंटेशन नहीं है और इसीलिए जानबूझकर एक प्रोपगेंडा फैलाया जाता है। सवाल है कि इस देश में जो भी क्राइम होता है उसकी रिपोर्टिंग क्यों नहीं होती है? क्या उसमें जाति नहीं देखी जाती है? क्या धर्म नहीं देखा जाता है? क्या बीएचयू के गैंग रेप की रिपोर्टिंग हुई? क्या अभी जो दो बहनों ने सुसाइड किया उसकी रिपोर्टिंग हुई? रोज़ जो हत्याएं होती हैं इस देश में क्या उसकी रिपोर्टिंग होती है? रोज़ के गैंग रेप की रिपोर्टिंग होती है? नहीं। टीवी अखबार उसी की रिपोर्टिंग करता है जिसमें एंगल धार्मिक हो और उसमें भी मुस्लिम अगर आरोपी है तो उसकी जमकर रिपोर्टिंग होती है, ताकि पूरे देश के 90% लोगों को जिनके हक अधिकार छीने जा रहे हैं, जो जातिवाद के शिकार हैं, जो मनुवाद के शिकार हैं, उनको धार्मिक रूप से पोलराइज किया जाए और फिर सत्ता में पहुंचा जाए और सत्ता में पहुंचने के बाद उन्हीं के संवैधानिक अधिकारों को छीना जाए। एक बड़ी कॉन्स्पिरेसी है, इसे सावधान रहिए। क्रिमिनल क्रिमिनल्स हैं, उसको सजा मिलनी चाहिए। लेकिन मीडिया की जो खबर है वो तय करता है, मीडिया तय करता है कि किस खबर को दिखाना है और किस खबर को छुपाना है। मैं एक मीडिया के छात्र होने के नाते आपको जानकारी दे रहा हूं, इसलिए मैं कह रहा हूं किसी भी खबर को लेकर आप, आप चिंतन कीजिए, बिल्कुल उसके बहकावे में मत आइए। जब भी कोई खबर चले तो उसका विश्लेषण कीजिए। मीडिया को मैं तब ईमानदार मीडिया मानूंगा जब वो हर तरह के क्राइम की इसी तरह से रिपोर्टिंग करे। जब भी इस देश में जातिवाद की खबरें हों, मनुवाद की खबरें हों, जब कोई दलित, पिछड़ा, आदिवासी, किसान, अल्पसंख्यक का आंदोलन हो, मारा जाता हो, तब उसकी रिपोर्टिंग नहीं होती है, उसको नहीं दिखाया जाता है, चाहे वो हिंदू ही क्यों ना हो। एस सी एस टी एक्ट में मारे गए थे 10 बहुजन समाज के युवा, उसकी रिपोर्टिंग नहीं हुई। तो इस देश में जानबूझकर मीडिया जो है वो आपको क्रिमिनल्स बना रहा है, आपको सांप्रदायिक बना रहा है। इससे सावधान रहिए और सचेत रहिए और क्रिमिनल्स को क्रिमिनल्स समझिए। ये मामला पूरे किसी एक कम्युनिटी को बदनाम करने की कोशिश होती है और ये सब कुछ राजनीति के तहत किया जाता है ताकि आरोपियों को घेरे में डालकर, जैसे ही आरोपी कोई मुसलमान होगा उसकी जमकर रिपोर्टिंग होगी।
ताकि उसको कटघरे में खड़ा किया जा सके, जबकि होनी चाहिए थी कि सारी खबरों की रिपोर्टिंग होनी चाहिए थी। क्या लगता है टीवी अखबार सबसे ज़्यादा सांप्रदायिकता फैला रहे हैं? क्या वो लोगों को धर्म के नाम पर दुश्मन बना रहे हैं? और सवाल है कि ये टीवी अखबार तब चुप क्यों हो जाता है जब इस देश में सफाई कर्मचारियों की मौत होती है, जब इस देश में किसी गैर सवर्ण का रेप होता है, उसके साथ मर्डर होता है। एक बार फिर से मध्य प्रदेश में एक आदिवासी युवक के साथ विभत्स घटना हुई है, वो भी खबर बताऊंगा। तो टीवी अखबार से सावधान रहिए, इसलिए मैलकम ने कहा था, जो ब्लैक कम्युनिटी से आते थे, कि टीवी अखबार में वो ताकत है जो दोषी को निर्दोष और निर्दोष को दोषी साबित कर दे। इसलिए सचेत रहिए, सजग रहिए। और टीवी अखबार को, टीवी अखबार एक तो या तो देखना बंद कर दीजिए, वो सिर्फ आपके वोट को प्रभावित करने के लिए खबरें प्लांट करता है, खबरें दिखाता है। आप लोग अपनी राय जरूर दें। शुक्रिया।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।